Hi YouTube family, welcome back to my channel trending foodie Juhi. आज हम बना रहे हैं chicken korma. ये एक बहुत ही शाही डिश है जो पार्टीज के लिए तो परफेक्ट है, लेकिन कभी-कभी इंडल्जेंस का मन हो तो आप घर पे ऐसे ही कभी भी बना लीजिए, क्योंकि ये बहुत सिंपल डिश है और बहुत जल्दी से बन जाती है फटाफट से। So let's begin.
Chicken korma बनाने के लिए मैंने half a KG chicken with bone लिया है। मैंने यहाँ पे सिर्फ लेग पीसेस लिए हैं, ड्रम स्टिक्स, आप Curry Cut भी ले सकते हैं। इनको पहले मैंने अच्छे से पियर्स कर लिया है विद अ नाइफ, इससे हमारा Marination अच्छा सीप इन होगा। मैरिनेट करने के लिए मैंने लिया है 1 teaspoon of ginger garlic paste, 1 teaspoon of dahi, salt to taste and half a teaspoon of red chilli powder. इसको मैं अच्छे से हाथ से ही मसलूंगी, क्योंकि Marination तो अच्छा तभी होता है जब आप अपने हाथ लगा के अच्छे से उसको पूरे chicken पीसेस को कोट करते हैं Marination से। अब ये तैयार हो गया है। अब हम इसको फ्रिज में रखेंगे for at least 1 hour. Now हमने एक बोल में 5 कैश्यूज और 5 आलमंड्स को सोक कर लिया है इन वार्म वाटर। अब मैं इसको गर्म पानी में सोक करके एक साइड पे रख दूंगी और एक मसाला पेस्ट बनाएंगे। मसाला पेस्ट के लिए मैंने 2 टेबलस्पून धनिया powder, 1 tablespoon red chilli powder, 1 tablespoon हल्दी पाउडर और Salt टू टेस्ट लिया है। मैंने यहाँ 1 टेबलस्पून लिया, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। इसको भी मैंने पानी में मिक्स करके इसका एक अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लिया है। अब हम अपने अनियंस को फ्राई करेंगे। सबसे पहले मैंने 3 थिनली स्लाइस्ड अनियन लिए हैं। इनको मैं जैसे बिरिस्ता बनाते हैं हम biryani के लिए, वैसे हम हाई फ्लेम पे अच्छी तरह फ्राई करेंगे। हमारा ऑयल अच्छा हॉट होना चाहिए। अब मैं इनको कंटिन्यू स्टर करते हुए, ताकि ये इवनली फ्राई हो, इनको मैं फ्राई कर लूंगी। जब ये ब्राउन होंगे, लाइट ब्राउन होंगे, तब मैं इनको निकाल लूंगी, क्योंकि फिर ये अपनी हीट में भी कुक होते रहते हैं। अब इनको मैंने निकाल लिया है, इनको भी हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। थोड़ी देर बाद आप देखिए ये हवा में रख के ठंडे हो गए तो कितना अच्छा क्रंच आया है इनका। अब हम एक पेस्ट बनाएंगे अपने फ्राइड अनियंस, आलमंड्स और कैश्यूज का। हमें इसका फाइन पेस्ट बनाना है। तो आप देखिए एक बार मिक्स करने के बाद ये थोड़ा फाइन अभी नहीं हुआ है, इसको एक बार और मिक्स करना पड़ेगा। तो हम इसको बहुत अच्छे से एक बार मिक्स करके फिर हम इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब हमारा 1 घंटा हो चुका है, chicken हमारा बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। तो चलिए कुकिंग स्टार्ट करते हैं। मैंने सेम कढ़ाई ली है जिसमें मैंने प्याज फ्राई करे थे। काफी सारा ऑयल हटा के मैंने सिर्फ 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल रहने दिया है। उसमें मैंने घी डाला है, तेज पत्ता, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, हरी इलायची, बड़ी इलायची, ये सारे खड़े मसाले डाल के मैं इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लूंगी chicken को।
डिटेल लिस्ट ऑफ इंग्रेडिएंट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
कोरमे का मतलब ही होता है कि chicken को हम पहले थोड़ा सा अपने आप ऑयल में फ्राई करते हैं और कुक होने देते हैं। korma बेसिकली एक कुकिंग प्रोसेस है। उस प्रोसेस में आपको chicken को पहले पकाना होता है। अब मैं इसमें 2-3 मिनट chicken फ्राई होने के बाद इसमें 1 full tablespoon of ginger garlic paste डाल दूंगी। फिर मैं इसमें 2 से 3 स्लिट ग्रीन चिलीज डाल दूंगी और साथ ही साथ हमारा chicken फ्राई होता जा रहा है। अब मैं इसमें अपना मसाला पेस्ट डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर दूंगी। मसाला पेस्ट भी अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको कवर करके कुक करेंगे फॉर 5 to 7 minutes. अब 5 मिनट्स बाद आप देखिए अच्छे से कुक हो रहा है। अब मैं इसमें हाफ अ बोल फेंटा हुआ दही डालूंगी। दही को अच्छे से फेंट लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको और 5 to 7 minutes के लिए कुक होने दूंगी। आप देखिए ये थोड़ा कुक होना शुरू हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। दही ने भी अपना पानी छोड़ दिया है और chicken की कुकिंग स्टार्ट हो गई है। अब 5-7 मिनट्स बाद आप देखिए chicken कुक हो गया है। थोड़ी सी और इसमें कसर बाकी है, हम इसको और थोड़ा कुक करेंगे। तो फिर से मैं इसको कवर करके कुक कर रही हूँ फॉर अनदर 5 मिनट्स। अब हमारा chicken ऑलमोस्ट कुक हो गया है, तो मैं इसमें फ्राइड अनियन, आमंड और कैश्यूज का पेस्ट डाल रही हूँ। इससे हमारी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी थिक हो जाएगी और इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। 2 से 3 मिनट बाद आप देखिए बिल्कुल फुली कुक्ड है। मैं इसमें डाल रही हूँ केवड़ा एसेंस, थोड़ा सा गरम मसाला और फ्रेशनेस के लिए बहुत सारा हरा धनिया। अब हम इसको 2 मिनट कवर करके रख देंगे। हमारा chicken korma is ready to serve.
Yummy tasty shahi
Serve with lots of love.
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है then do let me know in the comment section below and like and share the video with your family and friends. For more such interesting and jhatpat recipes, please subscribe to my channel Trending Foodie Juhi and don't forget to hit the bell icon to get a notification whenever I upload a new video. Thank you, bye bye and take care.